मुताबिक महाराष्ट्र में शिवसेना, एन सी पी और कांग्रेस के बीच सरकार बनाने के लिए सत्रह नवंबर को गठबंधन का ऐलान हो सकता है। कल मुंबई में तीनों दलों के बीच शर्तों को लेकर बैठक हुई। सूत्रों के मुताबिक कांग्रेस ने शिवसेना के सामने हिंदुत्व की राजनीति छोड़ने की शर्त रखी है। एक शर्त यह भी है कि शिवसेना को अल्पसंख्यकों को लेकर अपना रुख नरम करना होगा।
काँग्रेसला निवडून देऊ नका, काँग्रेसला निवडून देऊ नका, मतं देऊ नका, मतं देऊ नका. आता तेच सांगतायत, आपण काय ऐकायचं नाही?
कोई लाग लपेट, कोई लिहाज, कोई डर नहीं, जो सही लगा बोल दिया। कांग्रेस और गांधी परिवार पर बाल ठाकरे की जुबान आग उगलती थी।
कारण काँग्रेस पक्षामध्ये एवढे हिजडे हिजडे होते इतके की आता चावायचे तरी कोणाला? सगळे झुकतात त्या सोनिया गांधीच्या समोर. ही हिजड्यांची अवलाद जो पण या देशावरती राज्य करते काँग्रेस पक्ष म्हणून.
बाला साहेब के यही तेवर पकड़कर उद्धव ठाकरे आगे बढ़े। असली वारिस माने जाने वाले राज ठाकरे को अलग किया, शिवसेना पर पकड़ जमाई।
प्राण जाए पर वचन न जाए, ही शिवसेनेची नीती आहे, ही शिवसेनेची वृत्ती आहे।
पुत्र मोह में ही महाभारत हुई थी। तीस साल तक जिनके साथ चले उन्हें छोड़ दिया और जिन्हें तीन पीढ़ियों तक कोसा उन्हीं के साथ जा बैठे। उन्नीस दिन की जोड़ तोड़ फेल होने और महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लगने के बाद कल वो हुआ जिसकी शिवसेना ने कभी कल्पना नहीं की थी। जिन बाला साहेब के पास कांग्रेस कभी फटकती तक नहीं थी, उस कांग्रेस से सत्ता का तोलमोल करने और उसकी शर्तें सुनने के लिए दो शिवसेना के नेता बैठ गए।
आज बैठक में कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पर चर्चा हुई है। चर्चा में आ, मसूदा जो है वो ड्राफ्ट तैयार किया है और वो तीनों हमारे पक्ष श्रेष्ठी जो है उनके पास भेजा जाएगा। तीनों पक्ष श्रेष्ठी उस पर निर्णय लेंगे, फिर वो अंतिम होगा और बाद में उसके बाद अगली कार्रवाई शुरू हो जाएगी।
सूत्रों की माने तो न्यूनतम साझा कार्यक्रम पर उद्धव ठाकरे, सोनिया गांधी और शरद पवार की मुहर लगते ही सत्रह नवंबर को शिवसेना कांग्रेस एन सी पी की सरकार का ऐलान हो सकता है। सत्रह नवंबर का दिन शिवसेना इसलिए भी चाहती है क्योंकि बाला साहेब ठाकरे की सातवीं पुण्यतिथि है। शिवसेना ने सभी छप्पन विधायकों को सत्रह नवंबर को मुंबई में रहने को कहा है।
दिल्ली में कांग्रेस पार्टी, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता सहमति बनाएंगे और सहमति बनाने के बाद अगर एजेंडे पे सहमति बन जाती है तो महाराष्ट्र में पर्याय सरकार बनेगी।
कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के लिए तीनों नेताओं ने पांच पांच नेताओं की कमेटी बनाई है, लेकिन बड़ा सवाल यह है कि कांग्रेस शिवसेना के साथ कैसे रहेगी। सूत्रों के मुताबिक कांग्रेस ने सबसे बड़ी शर्त रखी है कि शिवसेना को कट्टर हिंदुत्व का रास्ता छोड़ना होगा। शिवसेना अल्पसंख्यकों पर कांग्रेस नीति अपनाएगी। साझा सरकार में किसान और रोजगार बड़े मुद्दे होंगे। अब शिवसेना का संकट यह है कि उसे पूरा मेकओवर करना होगा। पार्टी का वजूद ही ठाकरे की ठोकशाही और हिंदुत्व से है। दोनों को छोड़ना एक तरह से बीजेपी को वॉकओवर देना होगा। शिवसेना के परंपरागत वोटर बीजेपी में चले जाएंगे। हालांकि शर्तों के साथ सीएम की कुर्सी पर भी पेंच है। तय नहीं है कि सरकार बनी भी तो पहले के ढाई साल शिवसेना का सीएम होगा या एनसीपी का। कांग्रेस में मांग उठने लगी है कि पहले ढाई साल एनसीपी का सीएम हो।
देखो, कहने का मतलब ये था कि हम गठबंधन में हैं और उनके नंबर ज़्यादा है, तो अनुभव तो है ही उन्हें, तो फिर उनका मार्गदर्शन लीजिए।
शिवसेना को डर यह भी है कि यहां भी गेम बिगड़ न जाए, क्योंकि पहले के ढाई साल सीएम पद नहीं मिला तो बाद के ढाई साल की कोई गारंटी नहीं। समर्थन देकर बीच में हटा देने का कांग्रेस का पहले से रिकॉर्ड रहा है। यह आशंका इसलिए भी है क्योंकि खुद कांग्रेस का सरकार में शामिल होना अब तक तय नहीं है। मुंबई से एहसन अब्बास और अंकुर त्यागी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।